आज पांचवें दौर की Voting हुई, कुल इक्यावन सीटों पर बासठ पॉइंट पाँच छः फीसद Voting हुई। यूपी में पाँच बजे तक तिरपन पॉइंट चार फीसद Voting, मध्य प्रदेश में तिरसठ फीसद, पश्चिम बंगाल में उनहत्तर फीसद, राजस्थान में अट्ठावन पॉइंट दो फीसद और झारखंड में अट्ठावन परसेंट Voting हुई। जो बातें कही गई हैं पहले दौर की Voting से पहले BJP की ओर से, वो इससे पहले नहीं कही गई। सहयोगी और बहुमत को लेकर BJP के महासचिव राम माधव ने एक बयान दिया है। ब्लूमबर्ग को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि अगर हम अपने दम पर दो सौ इकहत्तर सीटें हासिल कर लेते हैं तो ये बहुत अच्छा होगा, हालांकि पूर्ण बहुमत एनडीए को ही मिलेगा। महासचिव राम माधव जो बात कह रहे हैं वो अब तक BJP की ओर से किसी ने नहीं कही। अब तक BJP अकेले दम पर बहुमत की बात करती रही है। मेरे साथ हैं प्रोफेसर पुरुषोत्तम अग्रवाल और संजय कपूर, हार्ड न्यूज़ के संपादक। मैं जानना चाहता हूं कि आरएसएस के प्रचारकों का धर्म होता है हुँ? कि वो पिट कर भी अपने कार्यकर्ताओं का हौसला बढ़ाए बढ़ाए रखते हैं, मतलब बढ़ाया जाए, उनका धर्म होता है। अब तो हौसला बढ़ाए जाने की बात हो रही थी कि हम साढ़े तीन सौ सीटें जीतेंगे, लेकिन पांच दौर के बाद इन्हें ज़मीनी हकीकत दिखनी शुरू हो गई है, या फिर दो सौ इकहत्तर नंबर भी हौसला बढ़ाने की कवायद है।
हो सकता है, क्योंकि 271 की जो बात की जा रही है, अगर आप ओवरऑल ध्यान में रखें, दक्षिण भारत को ध्यान में रखें और इस बात को ध्यान में रखें कि मिसाल के तौर पर उत्तर प्रदेश में तिहत्तर सीटें थीं, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ की पैंसठ सीटों में से संभवतः साठ सीटें थीं, तो कोई चमत्कार भी उस परफॉर्मेंस को रिपीट कर देगा ऐसा लगता नहीं है।
जी।
और राम माधव का ये कहना, देखिए राम माधव मूलतः संघ के व्यक्ति हैं और संघ के व्यक्तियों के बारे में जैसा आपने कहा, उसके अलावा उनकी ये एक और विशेषता होती है कि उनके बोले एक एक शब्द में कुछ संकेत निहित होते हैं।
हम्म।
तो ये कुछ संकेत भी हैं उन लोगों की तरफ जो अभी खुले तौर पर ना यूपीए के साथ हैं ना एनडीए के साथ हैं कि आप तैयार रहिए, हम आपके पास आएंगे चुनाव के बाद।
संजय, आप क्या कहेंगे, दो सौ इकहत्तर भी इन्होंने कहा है जो, हम्म, ये भी क्या हौसला बढ़ाने की कवायद है या दिख रहा है कि मिलीजुली सरकार बनने की संभावना है सिर्फ?
देखिए, दो सौ इकहत्तर अगर अपने आप BJP को मिलते हैं तो ये अपने आप में पर्याप्त है, कोई ज़्यादा उनको कोशिश नहीं करनी है। एलाइज की एलाइज की हिम्मत बढ़ाने के लिए कह रहे हैं, अपने लोगों की हिम्मत बढ़ाने के लिए कह रहे हैं। परंतु अगर आप ना प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi के कुछ है ना पिछले दो तीन दिन से जो भाषण दे रहे हैं, बड़े लंबे लंबे भाषण दे रहे हैं, उसमें उन्होंने कोशिश करी है BSP और समाजवादी पार्टी के अंदर दरार पैदा करने की। उन्होंने कहा है कि BSP के दगा देने की कोशिश कर रही Congress और सपा मिलके। तो यहाँ पर पोस्ट पोल की तरफ काफ़ी हद तक है ना देख रहे हैं। दूसरी तरफ आप देखें, टीआरएस ने बातचीत जो है मिस्टर के सी राव ने, बात चंद्रशेखर राव ने बातचीत चालू कर दी है।
शुरू कर दिया जी। हम्म।
परंतु सबसे बड़ा जो आपको मैं प्रमाण देता हूँ जिसकी वजह से लोगों को लग रहा है कि मामला गड़बड़ाया हुआ है, जो स्टॉक मार्केट है वो नीचे फिसलने लगा है और पिछले एक महीने से उसकी जो गिरावट है वो बढ़ती चली जा रही है। आज तो सबसे ज़्यादा गिरा है। तो लोगों का आकलन ये है कि ये जो पूरी इंडस्ट्री रिएक्ट कर रही है वो इसलिए कर रही है कि उनको लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी जीत के नहीं आ रही, अगर आएगी भी तो बहुत ही कम उसको सीटें मिलेंगी।
जी।
तो ये सब चीज़ें कई सारी, और अडानी जो कि इनके खास करीबी हैं उसके स्टॉक तो सबसे ज़्यादा गिर रहे हैं।
जी। तो इस तरह से क्यों कहना पड़ रहा है भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता राम माधव को, महासचिव हैं वो, हम आपको बताते हैं। न्यूज़ क्लिक के एक सर्वे के मुताबिक यू, यूपी में BJP को अच्छा खासा नुकसान हो सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक इस दौर में यूपी की 14 सीटों में से BJP के खाते में सिर्फ 4 सीटें ही आ सकती हैं, यानी इस दौर की 14 में से 8 सीटें गठबंधन के पास जा सकती हैं। 2014 में BJP ने इस दौर में 12 सीटें जीती थी। अब यूपी में 5 दौर तक हुई Voting की बात करें तो कुल तिरपन सीटों में से गठबंधन को 35 सीटें मिल सकती हैं न्यूज़ क्लिक के मुताबिक, यानी BJP की सीटें सैंतालीस से घटकर 12 हो सकती हैं। खास ये भी कि इस रिपोर्ट के मुताबिक छठे और सातवें दौर में भी Voting का पैटर्न ऐसा ही हो सकता है। इस दौर में ज़्यादातर अवध का इलाका आता है, वहीं बुंदेलखंड के भी कुछ इलाके आते हैं। इन इलाकों में स्वास्थ्य और शिक्षा के हाल बहुत बुरे हैं। बहराइच में पाँच साल से कम उम्र के पैंसठ फीसद बच्चे स्टंटेड हैं, यानी उनकी जो ग्रोथ है, यानी जो जिस तरह से उन्हें एक सेहतमंद बचपन मिलना चाहिए था वो उन्हें नहीं मिला है। चौहत्तर फीसद बच्चों में खून की कमी पाई गई है और वहीं पाँचवीं तक का स्कूल ड्रॉप रेट इकतालीस फीसद है। पुरुषोत्तमन और संजय, हम सब वाकिफ़ हैं, लेखक हैं गेब्रियल गार्सिया मार्क्वेज, <clears throat> उनका एक उपन्यास है chronicle of a death foretold.
जी।
ये जो सर्वे हैं, रिपोर्ट्स हैं, क्या ये chronicle of a defeat foretold foretold तो नहीं है?
हो सकते हैं, लेकिन <clears throat> विनोद जी एक बात का आप ध्यान रखें, ये सर्वे अपनी जगह है, लेकिन BJP का जो एक बहुत ही ज़बरदस्त संगठन तंत्र है, बल्कि संघ का जिसको कहना चाहिए, और फिर ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का जो एक तरह का खुला समर्थन है, जिसमें एक अजीब तरह का नैरेटिव सेट करने की कोशिश की गई है कि सारी समस्याएं भूल जाइए, कोई समस्या नहीं है इस देश में, और अगर है तो बाद में देखी जाएगी।
हम्म।
इस समय तो जो महाबली हैं, जो परम प्रतापी हैं, उनके साथ चलिए, उनके पीछे चलिए, जो बात पाकिस्तान से बचाएंगे और वो ना जाने आपको कहाँ कहाँ ले जाएंगे।
वो आपको पाकिस्तान से बचाएंगे।
तो जो मैं पहले भी कहता रहा हूं कि भाजपा जो है वो मोदी जनता पार्टी यानी मोजपा में बदल चुकी है। इस चीज़ का फायदा भी हो सकता है, लेकिन भयानक नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि अब पिछली सरकार के बाद आपके पास कोई बहाना नहीं है।
जी।
और असल में यही कारण है कि नेहरू से शुरू होकर वो राजीव गांधी तक पहुंच गए।
जी संजय।
तो पहली बात तो काफ़ी हद तक है ना कन्फ्यूजन क्रिएट कर रखा है। जैसे पुरुषोत्तम अग्रवाल साहब ने बताया कि जो मीडिया के माध्यम से एक उन्होंने हेज, एक गुब्बार पैदा कर रखा है जिससे कि किसी को अपना हाथ से हाथ नहीं सूझता है कि वो कहाँ जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं। तो उस सूरत हाल में अगर आप है ना दिल्ली के बाहर लोगों से बात करिए, लोग पूछेंगे कि साहब क्या हाल है, क्या हो रहा है, एक तो खौफ और ये पूरा जिस तरीके का हेज क्रिएट करा है उसकी वजह से लोगों को पता नहीं है। परंतु अगर आप वहाँ पे समस्याएं देखें लोगों की तो ये सब एक कारण बनती है जिसके BJP के खिलाफ माहौल बन रहा है। जैसे फार्मर डिस्ट्रेस हो गया, लोगों की जो क्या नाम
जी।
नोटबंदी।
नोटबंदी की वजह से जिस तरीके से पिटाई हुई, उसको ये काउंटर करना चाहते हैं राष्ट्रीयता के मुद्दे पे, रिलीजियस नेशनलिज्म के बारे में बात, बात करके। दूसरा एक जो अंडरलाइंग पूरी थीम है वो अकलियत के खिलाफ, जो इनका सबसे बड़ा सपोर्ट है वो ये है कि मुसलमानों के खिलाफ इन्होंने अपने आप को पोजीशन कर रखा है और घूम फिर के जो कम्युनलिज्म है वो इनको यूनाइट करती है।
जी। जी, अंग्रेज़ों की नीति थी ये तो फूट डालो राज करो, डिवाइड एंड रूल, इनकी भी यही नीति लग रही है। लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं है। News Website द वायर में 3 मई को छपे एक सर्वे के मुताबिक पिछले लोकसभा चुनाव के मुकाबले 6 हिंदी भाषी राज्यों में BJP को नुकसान हो सकता है। जिन 6 राज्यों में Voting पैटर्न का अध्ययन किया गया उसके तहत एक सौ चौवन सीटें आती हैं। ये राज्य हैं यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश। 2014 के चुनाव में BJP ने इन एक सौ चौवन में से 142 सीटें जीती थीं, यानी BJP को मिली कुल दो सौ तिरासी सीटों की आधी सीटें इन्हीं राज्यों ने BJP को दी थी। अब जरा नजर डालते हैं कि BJP को कुल मिलाकर कितना नुकसान होने की संभावना है। ये द वायर का जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक हम बता रहे हैं। बात सबसे पहले उत्तर प्रदेश की करते हैं। वहाँ कुल 80 सीटों में से BJP ने इकहत्तर सीटें जीती थी। द वायर के मुताबिक इस बार यूपी में BJP को 27 सीटें ही मिल सकती हैं, यानी कुल 44 सीटों का नुकसान हो सकता है। यही हालात मध्य प्रदेश में हो सकते हैं, जहां इस बार BJP को 29 में से 17 सीटें ही मिल सकती हैं, यानी 10 सीटों का नुकसान हो सकता है। राजस्थान में पिछली दफे BJP को 25 में से 25 सीटें मिली थी। इस बार BJP को महज 13 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं, यानी 12 सीटों का नुकसान है। छत्तीसगढ़ की 11 सीटों में से पिछली बार 10 BJP को मिली थी। इस बार माना जा रहा है, वायर का मानना है कि BJP को एक ही सीट मिलेगी, यानी 9 सीटों का नुकसान होगा। मेरे साथ हैं प्रोफेसर पुरुषोत्तम अग्रवाल और संजय कपूर। मेरा सवाल आपसे सीधा साधा ये है कि उत्तर भारत के हिंदी भाषी क्षेत्रों में संभावित नुकसान जिसकी द वायर बात कर रहा है, इसकी भरपाई कौन-कौन से राज्य से हो सकती है?
देखिए, इसके पहले मैं एक बात याद दिलाना चाहूँगा विनोद जी आपको, एक बहुत महत्वपूर्ण बयान और राजनाथ सिंह कुल मिलाकर के गंभीर व्यक्ति है, उन्हें वो खाम खामे बोलने की बीमारी नहीं है। तो उनका एक बयान जो आज मैंने पढ़ा, जो उन्होंने कल शायद लखनऊ में कहीं दिया है, वो मुसलमानों से माफ़ी मांगने को तैयार है, अगर कोई गलती हुई है तो मैं माफ़ी मांगने को तैयार हूँ, मौका दीजिए।
अच्छा,
ये राजनाथ सिंह जैसे गंभीर व्यक्ति का ये कहना कहीं ना कहीं उस बात की ओर संकेत करता है जो हम चर्चा कर रहे हैं कि बातें आप चाहे जो कर लें, लेकिन हिंदी भाषी क्षेत्रों में कहीं कुछ गड़बड़ है। अब आपका सवाल, भरपाई जैसा लगता है भाजपा को जैसी उम्मीद है और जिस तरह का फोकस प्रधानमंत्री जी का और दूसरे नेताओं का है, तो संभवतः बंगाल से, संभवतः उड़ीसा से, लेकिन कितनी भरपाई होगी?
नॉर्थ ईस्ट,
नॉर्थ ईस्ट में तो वैसे भी कोई बहुत बुरी स्थिति तो भाजपा की है नहीं अभी भी। नॉर्थ ईस्ट में भाजपा और उनके अलाइज अभी भी अच्छी खासी हालत में है।
हम्म,
तो अब मेरे सामने ये सवाल है कि बंगाल की बयालीस सीटें और उड़ीसा की बीस, इनमें से कितनी भरपाई, अगर ये आंकड़े मान लीजिए सही निकलते हैं, मान लीजिए, तो फिर कितनी भरपाई आप कर लेंगे? क्योंकि आपको नुकसान हो रहा है सौ से ज़्यादा सीटों का, और वहां कुल मिलाकर सीटें बासठ या तिरसठ है। नॉर्थ ईस्ट को भी मिला लें तो कुल मिलाकर के सीटें नॉर्थ ईस्ट में संभवतः पच्चीस है सीटें, तो कुल मिलाकर के सीटें नब्बे के करीब हैं, उनमें से नब्बे की नब्बे BJP हासिल कर ले ऐसा तो मुझे नहीं लगता।
जी जी।
अब होने को तो कुछ भी हो सकता है। <laughs> लेकिन
संजय, एक बात बताइए, 2014 का चुनाव आपको भी याद होगा, हमें भी याद है, वो जो बहुत ही ओजस्वी वाणी और जिस धूमधाम से प्रधान सेवक दहाड़ते थे, इस दफे के भाषणों में आपको क्या दिखता है? इससे मैं इसी सवाल से मैं जोड़ रहा हूं कि भरपाई वाला शायद उनको भी समझ में आ रहा है कि होने की उम्मीद कम है।
मेरे ख्याल से थोड़ी बहुत वो हताश दिखने लगे, डेस्परेशन डेस्परेशन काफ़ी दिखाई पड़ने लगा।
हताश।
जिस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, जिस तरीके से वो पूरा पूरा इन्होंने जो अटेंशन है पार्टी से हटा के अपने ऊपर केंद्रित करी है। क्योंकि हमें एक बात को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए कि Narendra Modi की पर्सनली जो इमेज है वो अभी भी काफ़ी हद तक इंटैक्ट है।
हम्म,
चाहे आप उत्तर प्रदेश में जाएं या जहां भी जाएं, वो लोग एक बेनिफिट ऑफ डाउट देने को तैयार हैं कि ये भ्रष्ट नहीं है, क्योंकि इनके बच्चे नहीं हैं, इन्होंने परिवार में कोई है ना ऐसा नहीं है जो कि कमाना चाहेगा या पैसा, क्योंकि एक आम धारणा बन चुकी है कि इनकी शादीशुदा और बच्चे होते हैं वही है ना भ्रष्ट होते हैं, बाकी लोग नहीं होते। ये आम आम हिंदुस्तानी की सोच है, तो इस कारण से वो भ्रष्ट नहीं है। दूसरी बात यह है कि दबंगई दिखाई इन्होंने, पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने घुस के मारा, जिसको कि वो खुद ऐलानिया तौर पे बताते हैं कि मैंने घुस के मारा। तो ये सब चीज़ें उनकी जो प्रोफाइल है उसमें कोई इजाफा ही हुआ है, कोई नुकसान नहीं हुआ है, परंतु ये अपने आप में पर्याप्त है इनको वोट मिलने का, ये इसके बारे में पूरी तरीके से समझ नहीं पाऊँ। उत्तर भारत के कुछ क्षेत्रों में संभव है कि ना कुछ ना कुछ फ़ायदा हो सकता है, परंतु हिंदुस्तान बहुत बड़ा है। दक्षिण भारत में और तमाम इलाकों में लोग बाग सवाल पूछेंगे, बहुत जितने फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं अर्थव्यवस्था के बारे में और तमाम चीज़ें, और दूसरी गणित भी है, उनको गणित अपने खिलाफ नज़र आ रही है।
जी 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 संजय।
प्रधान सेवक को गणित अपने खिलाफ नजर आना शुरू हो रहा है, ऐसा मानना है हमारे मेहमानों का। आ, नुकसान का अनुमान उस राज्य से भी है जहां से BJP ने 2014 में क्लीन स्वीप की थी। हम राजस्थान की बात कर रहे हैं, जैसे कि हमने आपको अभी बताया था कि पिछले लोकसभा चुनाव में BJP ने 25 में से 25 सीटें जीती थीं। कैरावैन, अब हम तीसरा आपको बता रहे हैं, कैरावैन मैगजीन है, उसकी रिपोर्ट के मुताबिक आज जिन 12 सीटों पर चुनाव हुए हैं आज, वहां Congress की हालत मजबूत है। इन 12 लोकसभा सीटों के तहत निन्यानवे असेंबली सीटें आती हैं। पिछले दिसंबर को हुए विधानसभा चुनाव में Congress ने निन्यानवे सीटों में से सत्तावन सीटें जीती थी, तो BJP को महज तेईस सीटें ही मिली थी। उसी तरह 26 अप्रैल को जिन 13 लोकसभा सीटों पर Voting हुई, वहां 102 असेंबली सीटें हैं। पिछले चुनाव में Congress ने इन 102 सीटों में से 43 सीटें जीती थी और BJP ने 50। यानी अगर 2018 के असेंबली चुनाव के Voting पैटर्न का गणित काम करता है तो Congress को इन लोकसभा सीटों पर अच्छी खासी बढ़त मिल सकती है।